नमस्कार, Bihari news में आपका स्वागत है। समूचे देश के साथ साथ बिहार में कोरोना की स्थिति खराब होती जा रही है। वहीं महीनों बाद आज मामलों ने 1500 के आंकड़े को पार कर लिया है। इसी क्रम में विभाग की तरफ से बीते दिन के पिछले 24 घंटे में जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार बिहार में कुल मिलाकर पंद्रह मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या दो लाख इकहत्तर हज़ार नौ सौ उन्नीस पर पहुंच गई है। वहीं सबसे ज़्यादा प्रभावित टॉप तीन जिलों की बात करें तो राजधानी पटना में 522 मामले, गया में 128 और भागलपुर में 78 मामलों की पुष्टि हुई है। जिसके साथ ही अगर हम बीते दिन के पिछले 24 घंटों में ठीक हुए मरीजों की बात करें तो कुल मिलाकर पाँच सौ तिरपन मरीज ठीक हुए हैं, जिसके बाद ठीक होने वाले मरीजों की संख्या बढ़कर दो लाख चौंसठ हज़ार चार सौ दो पर पहुंच गई है। जिसके बाद बिहार में वर्तमान समय में रिकवरी दर की बात करें तो यह दर संतानवे दशमलव दो चार प्रतिशत पर पहुंच गई है। इसके साथ ही बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या 5,925 पर पहुंच गई है। ज्ञात हो जारी किए गए आंकड़े दो करोड़ इकतालीस लाख पंचानवे हज़ार तीन सौ पचहत्तर सैंपल की जांच के बाद जारी किए गए हैं। वहीं बीते दिन के पिछले 24 घंटे में पचासी हज़ार पचास सैंपल की जांच की गई है। हालांकि इस बीमारी के कारण अब तक कई लोगों ने अपनी जान गंवाई है। जान गंवाने वालों की संख्या देश में तो लाखों पर पहुंच गए हैं, वहीं बिहार की बात करें तो कुल मामले पंद्रह सौ इक्यानवे पर पहुंच गए हैं। वहीं अब अगर हम जिलेवार कोरोना प्रभावितों की संख्या की बात करें तो अररिया में छः, अरवल में तैंतीस, औरंगाबाद में इकतीस, बांका में आठ, बेगूसराय में सत्ताईस, भागलपुर में अठहत्तर, भोजपुर में उनचालीस, बक्सर में तीन, दरभंगा चौदह, गया एक सौ अट्ठाईस, गोपालगंज इकतीस, जमुई नौ, जहानाबाद अड़सठ, कैमूर तेरह, कटिहार तीन, खगड़िया नौ, किशनगंज छः, लखीसराय चौदह, मधेपुरा इक्कीस, मधुबनी में अट्ठारह, मुंगेर में बत्तीस, मुजफ्फरपुर चौहत्तर, नालंदा बाईस, नवादा इक्कीस, पटना में 522 मामले हैं, वहीं पूर्णिया में तेईस, रोहतास में चौंतीस, सहरसा में तीस, समस्तीपुर में तेरह, सारण में तैंतीस, शेखपुरा में सत्रह, सीतामढ़ी में चौदह, सिवान में बत्तीस, सुपौल में आठ, वैशाली में आठ और वहीं वेस्ट चंपारण में भी अट्ठाईस मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही बाकी ऐसे नौ संक्रमित हैं जो कि दूसरे राज्य के हैं, लेकिन इनका सैंपल बिहार के ही अलग-अलग जिलों में कलेक्ट किया गया है। इसके साथ ही राज्य में टीकाकरण की संख्या में भी वृद्धि देखने को मिली है। अब तक कुल मिलाकर बयालीस लाख अड़तीस हज़ार सात सौ।
चार सौ पचहत्तर लाभार्थियों को टीका दिया जा चुका है। वहीं बीते दिन के पिछले 24 घंटे की बात करें तो टीकाकरण की कुल संख्या एक लाख सात हज़ार आठ सौ इकतालीस लोगों का दोनों डोज मिलाकर टीकाकरण किया गया है, जिसमें पहले डोज के तहत चौरानवे हज़ार एक सौ सोलह लोगों को डोज दिए गए हैं। वहीं दूसरे डोज के तहत तेरह हज़ार सात सौ पच्चीस टीका लगाया गया है। कोरोना के मामलों में बेशक बढ़त देखने को मिल रही है, एहतियाती कदम उठाए जाने की सख्त ज़रूरत है। हाल ही में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार में नए सिरे से टेस्टिंग को बढ़ाने का आदेश जारी किया है। साथ ही सभी लोगों से एहतियाती कदम उठाने की अपील भी की है। ध्यान रहे, टीका लेने से आप कोरोना से बच सकते हैं, कोरोना से ठीक नहीं हो सकते हैं, इसलिए मास्क ज़रूर पहनें, दो गज़ की दूरी का भी पालन ज़रूर करें, जिसके जिससे आपकी आप भी सुरक्षित रह सकते हैं और आपके आसपास के लोग भी। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।